नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों Bihar Police का इतिहास के सबसे बड़ा वैकेंसी आई थी, आपको पता होगा, अभी परसों दोस्तों इसका समाप्त हुआ है फॉर्म भरने का। और दोस्तों इतिहास में सबसे ज्यादा इस पर फॉर्म फिलअप किया गया है। कितना फॉर्म फिलअप किया गया है, एक सीट पर कितना आपका फाइट होने वाला है, जैसा कि मैं बताया ना, सबसे बड़ा वैकेंसी है ना, तो सबसे ज्यादा फॉर्म भी गिरा है। यानी दोस्तों दोनों सबसे उच्चतम स्तर का आपका होने वाला है। एक तो सबसे ज्यादा वैकेंसी है और सबसे ज्यादा फॉर्म भी भरा गया है। एक सीट पर कितना फाइट है, कितना बच्चों ने फॉर्म भरा है। कुछ बच्चों का दोस्तों आपका एडमिट कार्ड भी नहीं आएगा, उनका फॉर्म रिजेक्ट किया जाएगा। एक छोटी सी गलती आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा। साथ में दोस्तों इस बार का Safe Score क्या रहने वाला है, देखो यहां पर हमने कुछ लिखा हुआ है ना, क्या रह सकता है इस बार Safe Score मेल और फीमेल का, यानी सुरक्षित स्कोर हम आपको बताएंगे। भैया मिनिमम इतना नंबर ला जाओगे ना आप, मैक्सिमम आपको कितना लाना है उतना में आपका रिजल्ट कोई नहीं रोक सकता। भैया उतना जितना नंबर मैं बताऊंगा ना, इतना अगर आप ला देते हो तो भाई आप फिजिकल का तैयारी करो, क्योंकि इसका मेरिट जो है फिजिकल पर बनता है। तो ये आपको बताएंगे। देखिए आपको पता है इतिहास में मैं बोल रहा हूँ, बार बार रिपीट कर रहा हूँ, क्योंकि सबसे बड़ा वैकेंसी इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट में Bihar Police Constable में नहीं आया था पहले, और आगे आए या ना आए दोस्तों इसकी कोई गारंटी नहीं है, बहुत कम ही चांस है, ठीक है, आने वाले समय में। अब टोटल फॉर्म फिलअप की बात करो ना, एग्जैक्ट नंबर देखो, इसमें रजिस्ट्रेशन कुछ बच्चे क्या होते हैं ना, जैसे हमारे जैसे कैंडिडेट एक एग्जांपल ले लो, हम जानबूझ के रजिस्ट्रेशन करते हैं कि भैया कितना फॉर्म भरा गया है वो देखने के लिए, ठीक है। तो वैसे बहुत सारे फॉल्स रजिस्ट्रेशन होता है जो फाइनल सबमिशन नहीं होता है, तो वो कुछ तो रिजेक्ट होगा। तो हमने सारा मोटा मोटी डाटा निकाल के हमने दोस्तों बता रहा हूं मैं आपको, टोटल इसमें जो फॉर्म गिरा है ना, ठीक है, ये अठारह लाख अप्रॉक्स में दोस्तों, थोड़ा बहुत डाटा दो चार पाँच दस बीस हजार का इधर उधर हो सकता है। अठारह लाख फॉर्म गिरा है, समझ लीजिए, इतना ज्यादा कंपटीशन दोस्तों होगा ना इस बार, समझ लीजिए, ठीक है। देखिए इसमें फिजिकल के लिए रिजल्ट दिया जाता है टोटल वैकेंसी का पांच गुना, यानी टोटल वैकेंसी इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे का पांच गुना करोगे ना तो एक लाख छह हजार नौ सौ पचपन बच्चों का मात्र रिजल्ट होगा दोस्तों, यानी इतना बच्चों का रिजल्ट दिया जाएगा। तो आपको कैसे भी करके इतना में आपका नाम होना चाहिए, समझ लो आंधी आए तूफान आए कुछ भी हो जाए, इतना आपका नाम होना चाहिए, ठीक है। अब कंपटीशन देखोगे ना, एक सीट पर कितना है, अठारह लाख में टोटल इतना से डिवाइड करोगे ना तो आपका कंपटीशन लगभग जो निकल के आता है ना तेरह पॉइंट चार पर सीट, तेरह पॉइंट चार यानी साढ़े तेरह कैंडिडेट में आपका एक फाइट है। हालांकि इससे कम ही फाइट होगा, कारण क्या है ना, देखो फॉर्म तो अठारह लाख बच्चे भर दिए, ठीक है, फॉर्म अठारह लाख हालांकि बच्चे भरे हैं, लेकिन एग्जाम में जो आपका देखोगे ना प्रेजेंट कितना बच्चे होते हैं, देखो Bihar Police में अगर डाटा ले लेना तो अस्सी परसेंट की उपस्थिति दोस्तों आपको रहेगी, यानी अस्सी परसेंट जो बच्चे एग्जाम में फॉर्म भरे वो आपका एग्जाम देंगे, यानी अठारह का अस्सी परसेंट निकाल लो दोस्तों, ठीक है, तो आपका मोटा मोटी डाटा निकल जाएगा, आपको आइडिया होगा। लेकिन हमें ज्यादा से ज्यादा मान के चलना है, कम नहीं मानना है, हमें अठारह लाख ही मान के चलना है भैया, एक सीट पर भैया तेरह फाइट है, ठीक है। चलो ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए इसका हम डिटेल सिलेबस बताते हैं, उसके बाद Safe Score बताएंगे।
आपको पता है हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स दो घंटे का समय निगेटिव नहीं है। अब क्या क्या पूछेगा ध्यान समझिएगा। जीके और करंट अफेयर मिला के 45 क्वेश्चन 40 प्लस 5, ठीक है। साइंस से 30 क्वेश्चन, हिंदी इंग्लिश से 7 और 8 क्वेश्चन मिलाकर रहता है, यानी दोनों मिलाकर 15 क्वेश्चन, मैथ से 10 क्वेश्चन, ठीक है। ये सिलेबस दोस्तों आप लोगों ने देख लिया। अब डिटेल्स में देखिए एक एक सिलेबस बताता हूँ।
सिलेबस दोस्तों आप लोगों ने देख लिया। अब इसकी तैयारी करने के लिए मैं आपको one of the best book बताता हूँ। ये बुक आप लोग जो देख रहे हो ना, ये यूनिक पब्लिकेशन का बुक है Bihar Police Constable के लिए, ठीक है। इस बुक में दोस्तों आपको डबल बेनिफिट मिलने वाला है। डबल बेनिफिट क्या है दोस्तों, देखो पहले अड़तालीस इसमें सेट दिया गया है, 48 सेट, जिसमें से दोस्तों अट्ठाईस जो सेट है ना आपका पिछला हल प्रश्न पत्र है, साथ में बीस मॉडल practice set भी दिया गया है, यानी दोस्तों प्रीवियस ईयर प्लस में practice set दोनों, और लेटेस्ट दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और सारा का सारा न्यूनतम जो सिलेबस और पैटर्न है ना उस पर आधारित यूनिक पब्लिकेशन का बुक है। साथ में दोस्तों यूनिक पब्लिकेशन का Bihar Police Constable के लिए Question Bank भी आता है, ठीक है। अब Question Bank में दोस्तों खासियत ये है ना, 2010 से लेकर 2023 तक, यानी दोस्तों लेटेस्ट यहाँ पर देख लो मई 2023 तक का आपका प्रश्न पत्र सहित ये बुक में आपको मिलने वाला है, ठीक है। और अट्ठाईस सेट भी दिए गए हैं, तो दोनों से आपका कंप्लीट तैयारी हो जाएगा Bihar Police Constable का। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से ऑनलाइन खरीद सकते हैं या नदी की दुकान पर आसानी से उपलब्ध रहता है तो वहाँ से भी ले सकते हो।
जो जीके का पार्ट है, जो जीके आपका 40 नंबर का है, इसमें इतिहास, भूगोल, नागरिक ये आपका पूछेगा, ध्यान रखिएगा, इससे संबंधित आपको सवाल पढ़ना है, ठीक है। इतिहास पढ़ लीजिएगा, भूगोल पढ़ लीजिएगा, नागरिक पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नागरिक से ज़्यादा सवाल उठाएगा, ठीक है। करंट अफेयर पाँच, करंट अफेयर आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा अलग से पढ़ने में समय वेस्ट नहीं करना है, बहुत कम ही चार पाँच करंट अफेयर है, तो वो आसानी से खेल पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार ये सब पढ़ लीजिएगा तो वो आसानी से हो जाएगा, तो ज़्यादा इसमें समय मत लगाइएगा क्योंकि पाँच ही क्वेश्चन है। साइंस दोस्तों, साइंस में आपका हो गया फिजिक्स, केमिस्ट्री, ठीक है, और बायोलॉजी और इन्वायरमेंट आपका मान लीजिए पर्यावरण विज्ञान से संबंधित आपका सवाल रहेगा, तो ये पढ़ना है आपको, ठीक है। हर एक चैप्टर पढ़ लीजिएगा, ये नहीं कि भैया स्पेशल इससे पूछे तो इससे पूछे, नहीं, सब पढ़ना है, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश, देखिए हिंदी में आपको क्या पूछेगा, आसान आसान हिंदी आता है। प्रवाची शब्द एक पूछेगा, विलोम शब्द एक पूछेगा, अनेक शब्दों का एक शब्द, शुद्ध वर्तनी, fill in the blank, fill in the blank मतलब खाली शब्दों वाक्यों में एक रहेगा भरने के लिए, वो दे देगा, ठीक है। हो सकता है एक संधि पूछ दे, नहीं तो एक समास पूछ दे, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि यही पूछे जाता है, ज़्यादा कुछ इसके एक्स्ट्रा नहीं पूछेगा, ठीक है। इंग्लिश में सेम जो हिंदी में मैंने बताया उसका इंग्लिश में वर्जन कर लो, ठीक है, ये पूछेगा। हो सकता है कि नरेशन पूछे या वॉइस भी एक पूछ सकता है, तो ज़्यादा कुछ है नहीं, तो आसान पूछा जाता है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों मैथ में आपका percentage, average, profit and loss, time and work, ठीक है, यही सब पूछा जाता है। एडवांस मैथ नहीं पूछा जाएगा, ट्रेन से संबंधित सवाल एक पूछ देगा, तो ये सब रहता है। रीजनिंग नहीं पूछा जाता, लेकिन मैथ में ही कुछ क्वेश्चन ऐसा होता है ना मैथ का जो रीजनिंग टाइप का होता है, तो वो धर लीजिएगा, दो तीन चार क्वेश्चन आपको मिल सकता है रीजनिंग का। और इस बार ये चेंजिंग क्या हुआ ना कि ये दोस्तों टेंथ स्टैंडर्ड का सवाल पूछेगा। पहले जो सवाल था ना ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का पूछा जाता था, पेपर देखोगे ना पिछला आप आप लोग दोस्तों पिछला पेपर देख लीजिएगा, इसका पेपर जो होगा ना भैया बीपीएससी लेवल का पेपर था, इतना हार्ड था ना, कट ऑफ बहुत कम गया था, बहुत कम भी नहीं गया था क्योंकि धांधली हुआ था। एग्जैक्ट में अगर धांधली नहीं हुआ तो होता ना तो चालीस पैंतालीस लाने वालों का रिजल्ट हो जाता, लेकिन धांधली के कारण दोस्तों आपका दस दस बढ़ गया था, पंद्रह नंबर। लेकिन इस बार दोस्तों टेंथ स्टैंडर्ड का कर दिया गया, पेपर का लेवल कम होगा, पेपर अगर दोस्तों निम्न स्तर का पूछा जाएगा तो भैया कट ऑफ तो आपको बढ़ेगा। अब ध्यान से समझिएगा क्या रह सकता है इस बार का सेफ, उसको इतना नंबर लाइए, फिजिकल की तैयारी में लग जाइए। जनरल का हाईएस्ट तो हाईएस्ट जाएगा ना, ये देखिएगा दोस्तों सेवेंटी, सत्तर प्लस लाओ मेल कैंडिडेट, फिजिकल की तैयारी करो। फीमेल में अंठावन प्लस। आप Practice Set वगैरह करते होंगे ना तो आप बताइएगा, पिछला Practice Set लगा रहे हो ना तो इतना तो आपका आएगा ही नहीं। दो हज़ार जो वैकेंसी था बीस वाला या उन्नीस वाला, Practice Set लगाइएगा ना पचास पचपन में धुआं नहीं धुआं हो जाएगा, हालत ख़राब हो जाएगी, इतना नहीं आ पाएगा। लेकिन इस बार का मैं बता रहा हूँ कि इतना भैया Safe Score रहेगा, क्योंकि पहले की तरह धांधली भी नहीं होगा, सरकार बदनाम होने कोई भी सरकार नहीं चाहता, और अगला साल इलेक्शन है तो भैया थोड़ा सा कड़ाई तो रहेगा, धांधली वगैरह बहुत नहीं मतलब नहीं होगा। हो सकता है कहीं वायरल हो जाए तो वो तो अलग चीज़ है, लेकिन इतना हम मान के चलते हैं कि अगर धांधली वगैरह नहीं होता इतना आपको लाना है, क्योंकि क्वेश्चन आसान पूछेगा, ये ध्यान रखिएगा, उसकी उसी अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ। बारहवीं लेवल का नहीं, अब दसवीं लेवल का पूछ रहे हैं, इतना नंबर आपको लाना होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग में नहीं, ये भी ध्यान रखिएगा। बीसी की बात करें ना तो थोड़ा सा दोस्तों जनरल से कम होता है, सड़सठ प्लस, ठीक है, और फीमेल में आपका चौवन प्लस, ठीक है। ईबीसी कैंडिडेट, ठीक है, ईबीसी का और दो नंबर कम कर लीजिए बीसी से, 65 मेल में और फीमेल में आपका 52 प्लस। ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस का चाहे दोस्तों ग्यारह हजार आठ सौ जो अस्सी पोस्ट पर वैकेंसी देख लो 2019 वाला, ये 2019 साल में बता रहा हूँ, ठीक है। या दोस्तों आप चौरासी सौ जो पंद्रह वैकेंसी देख लो, ये दोस्तों 2020 वाला, ठीक है, 2020 में बता रहा हूँ, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कोई भी कैटेगरी के देख लो, ऐसा ही हर बार रहा है दोस्तों, ठीक है। अब देखो ईडब्ल्यूएस का कितना नंबर लाने पर रह सकता है, देखो ये दोस्तों 64, ईडब्ल्यूएस का हमेशा बीसीईबी से कम ही रहा है, ठीक है। और फीमेल में अगर हम बात करें तो मात्र दोस्तों 50 प्लस का आपका टारगेट रखना है, क्लियर है। एससी कैंडिडेट का देखोगे ना तो एससी कैंडिडेट का दोस्तों अच्छा खासा कंपटीशन रहता है, ये नहीं कि भैया बहुत कम है कि भैया इसका साठ पे तो उसका पचास पर, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। एससी कैंडिडेट आप ध्यान दीजिएगा हमेशा ज़्यादा होता है, ठीक है। एससी का तो बासठ लाना होगा मेल में, और फीमेल में थोड़ा आपको अट्ठावन, ठीक है। एसटी कैंडिडेट का हमेशा एससी से ज़्यादा जाता है। अब कुछ बच्चे कहेंगे कि सर एससी से ज़्यादा एसटी का, हाँ पिछला डाटा उठा के देख लो हमेशा ज़्यादा जाता है, इस बार भी ज़्यादा जा रहा है क्योंकि सीट कम होता है इस कारण से, ठीक है। ये 64 प्लस और दोस्तों 50 प्लस। अब इतना आपका Safe Score रहेगा। बाकी बीसी फीमेल का तीन परसेंट अलग से आरक्षण होता है, तो भैया बीसी अपना आप जो यहाँ पे है ना चौवन, तो आपको बावन तिरपन नंबर लाना होगा, ये ध्यान रखिएगा। ये भी आपको आपको बावन या तिरपन प्लस आपको नंबर लाना होगा, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। ये दोस्तों हमने आपको Safe Score बताया कि भैया इस बार का सुरक्षित स्कोर इतना रह सकता है, रह सकता है। ये सारा डिपेंड करता है पेपर का लेवल पर, क्योंकि पहले ही बता दिया गया है जो पेपर है दसवीं स्तर का पूछेगा, बारहवीं स्तर का पहले पूछा जाता था, इस बार नहीं पूछा जाएगा। तो क्वेश्चन का जो स्तर निम्न होगा तो कटअप जाहिर सी बात है पिछले बार से थोड़ा सा इंक्रीज करेगा। पिछला कटअप हमने दो दोस्तों जो दो वैकेंसी था ना, एक ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पोस्ट और एक दो सौ चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट, उसका फिजिकल का कटअप और रिटर्न का कटअप दोनों हमने बता रखा है। मैंने फाइनल मेरिट कहने का मतलब है मेरिट जो आपका फिजिकल बनता है वो भी, और दोस्तों रिटर्न का। तो वो अगर आप वीडियो देखना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, ठीक है, तो वो पूरा देख लीजिएगा ताकि आपको आइडिया हो। तो इतना नंबर लाइएगा तो आपको भैया फिजिकल जो अगला स्टेज है ना, क्योंकि फिजिकल पर आपका फाइनल मेरिट बनता है, तो फिजिकल की तैयारी करना है, ठीक है, ये हम बता दिया। अब पेपर कब हो सकता है, एग्जाम कब हो सकता है, ध्यान समझिएगा। ये दोस्तों आपका अभी जुलाई चल रहा है, जुलाई में तो वैसे भी चांस नहीं है, फिर इसके बाद दोस्तों अगस्त में भी चांस नहीं है, सितंबर में भी मुझे नहीं लगता कि होगा। ये दोस्तों पेपर अक्टूबर में हो सकता है, ठीक है, अक्टूबर में संभावना है कि पेपर होगा, क्योंकि दिसंबर तक इनको फाइनल करना है। अक्टूबर में पेपर हो, अगले महीने हो सकता है रिजल्ट दे दे, दिसंबर जनवरी तक फाइनल कर देंगे भैया फिजिकल वगैरह करा कर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगले साल अब यह का अप्रैल तक हो सकता है कि लोकसभा का इलेक्शन, तो उससे पहले सारे प्रक्रिया समाप्त करने का इनका टारगेट है, ठीक है। तो फटाफट एग्जाम हाईएस्ट में बता रहा हूँ, अक्टूबर में दोस्तों मान के चलिए आपका संभावना नहीं, आपको कंफर्म मान के चलिए अक्टूबर तक आपका पेपर ले लिया जाएगा, ठीक है। अक्टूबर में पेपर हुआ, नवंबर दिसंबर में आपका फिजिकल स्टार्ट कर देगा, दो महीने में सारा प्रक्रिया अपनाई आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यही आपको बताना था। सबसे ज़्यादा वैकेंसी, सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा फॉर्म भी गिरा है, ये भी ध्यान रखिएगा भाई। तो कंपटीशन आपका अच्छा खासा होने वाला है। कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।